हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों प्रिय साथियों, आज जो हमारे ये चर्चा का विषय है इस कार्यक्रम में, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग विषय है, क्योंकि जैसा कि आप में से बहुत इस बात को जानते ही हैं, बड़ी कॉमन सी बात है कि बारह राशियां होती हैं, मेष से लेकर के मीन तक, और बारह ही लगन होते हैं। आपका या किसी का भी, किसी भी जातक का जब हॉरोस्कोप बनता है तो वो लगन के हिसाब से बनता है। तो साथियों, आज हम आपको यही चर्चा करने जा रहे हैं मेष से लेकर के मीन तक कि किस लगन राशि के जो जातक हैं उनका अपना क्या स्वभाव होता है, किस प्रकार की उनकी नेचर होती है और किस प्रकार की उनकी अपनी फिजिक होती है, और उनके लिए अपने लाइफ में, अपने जीवन में कौन-कौन सा वर्ष उनके लिए सौभाग्यशाली वर्ष होता है, लकी ईयर होता है, और कौन सा वर्ष ऐसा होता है कि जिसमें उनको तकलीफ या कष्ट या परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके अतिरिक्त जीवन में आप क्या कुछ करना चाहते हैं, इस प्रकार के लोग क्या अचीव कर लेते हैं, क्या नहीं कर पाते हैं, इन सारी बातों के ऊपर हम चर्चा करेंगे अलग-अलग लगन राशि के जातकों के लिए, लेकर के मेष लगन राशि से और मीन लगन राशि तक एक एक करके सभी के विषय में बात करेंगे, बताएंगे आपको। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी है कि मान लीजिए, फर्ज कीजिए आप मेष लगन राशि के जातक हैं जो हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो आपको ये जान करके, इसको प्रोग्राम को देख करके ये भी पता लगेगा सुन करके कि आप मेष लगन राशि के जातकों को, चाहे वो आपके फीमेल फ्रेंड्स हैं चाहे वो मेल फ्रेंड्स हैं, कि कौन से लगन राशि के जातकों के साथ आपकी बॉन्डिंग, आपकी मित्रता, आपकी घनिष्ठता ज्यादा बेहतर रहेगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग किन लगन राशि के जातकों के साथ बहुत अधिक बेहतर रहेगी। इसका भी बहुत बखूबी आपको अंदाजा लगेगा हमारे इस प्रोग्राम को देख करके, सुन करके, समझ करके।
तो आइए चर्चा आरंभ करते हैं और आज इस कार्यक्रम में हम सिर्फ और सिर्फ जो आप मेष लगन राशि के जातक हैं उनके विषय में बात करेंगे, बताएंगे आपको कि आप मेष लगन राशि के जातकों का भौतिक लक्षण किस प्रकार के होते हैं, यानी आपकी फिजिक कैसी होती है, किस प्रकार देखने में आप लगते हैं, या सौभाग्यशाली वर्ष आपके लिए कौन सा होता है जीवन में आपके, या कष्टकारी समय कौन सा होता है, मतलब ईयर, और रोग कौन-कौन से होने की संभावना जीवन में रहती है। तो आइए चर्चा को आरंभ करते हैं आप मेष लगन राशि के जातकों के लिए। सबसे पहले आपसे बताना चाहेंगे साथियों कि ये मेष राशि जो है, मेष लगन राशि मेष, इसके जो लॉर्ड हैं वो मंगल हैं। अब क्योंकि मेष राशि के लॉर्ड ही मंगल हैं और मंगल तो एनर्जी के कारक माने जाते हैं, पराक्रम के कारक माने जाते हैं, और जीवन में अगर मंगल की स्थिति कुंडली में अच्छी है और बेहतर है तो वह व्यक्ति पराक्रम से पीछे नहीं हटता, पराक्रम के बल पर वो सब कुछ अपने जीवन में हासिल करता है। तो आइए सबसे पहले आज मेष लगन राशि के जातकों के विषय में ही बात करेंगे और बताएंगे आपको सबसे पहले आपके भौतिक लक्षण कैसे होते हैं, यानी आप अगर मेष लगन राशि के जातक हैं, यानी कि फिजिक कैसी होती है मेष लगन राशि के जातकों की। देखिए साथियों, आप मेष लगन राशि के जो जातक होते हैं उनका कद जो है वो मध्यम होता है आमतौर पे, और छरहरा बदन होता है, सिंगल मासल शरीर होता है, यानी कि थोड़ा सा शरीर जो है थोड़ा गठीला होता है, लंबा चेहरा और लंबी गर्दन, जो मस्तिष्क होता है वो चौड़ा होता है, सिर या कनपटी पर कोई निशान भी होता है, और दांत जो होते हैं बहुत सुंदर होते हैं इनके, गोल आंखें होती हैं और बाल भी थोड़े घुंघराले होते हैं, थोड़ा घुंघरालापन लिए होते हैं। इस प्रकार की आपकी शारीरिक रचना होती है मेष लगन राशि के जो जातक हैं। अब आते हैं कि आपके लिए वो कौन सा ऐसा वर्ष है जो आपके लिए बहुत लकी ईयर होता है जीवन में, यानी कि जो आपकी एज है, एज के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं कि देखिए आपके लिए जो सबसे लकी ईयर होता है वो सोलहवां वर्ष होता है आपके जीवन का, जब आप सोलह वर्ष की एज में होते हैं।
एक जब आप 20 वर्ष की आयु में होते हैं वो आपके लिए लकी होता है। अट्ठाईसवां साल आपका जब आप 28 वर्ष की आयु में चल रहे होते हैं वो भी आपके लिए लकी साबित होता है। इसके बाद चौंतीसवां वर्ष, यानी कि जब आपकी आयु चौंतीस वर्ष की होती है, उसके बाद फिर आपकी जब इकतालीस वर्ष की आयु होती है और जब उसके बाद 48 वर्ष की आयु में आप आते हैं, उसके पश्चात इक्यावन वर्ष। ये वो आयु है जो जिस जब इन आयु में आप आते हैं मेष लगन राशि के जातक, तो ये वर्ष आपके लिए आयु के जो वर्ष हैं आपके लिए बहुत लकी साबित होते हैं अपने जीवन में। अब आते हैं किस किस एज में जाकर के आप मेष लगन राशि के जातकों को तकलीफों का, कष्ट का सामना करना पड़ता है। तो वो जब आपकी आयु एक वर्ष की होती है तब, उसके बाद जब तीन वर्ष की आयु होती है, फिर छः वर्ष की आयु और आठ वर्ष की आयु, यानी बचपन में कुछ कष्ट ज़्यादा उठाने पड़ जाते हैं। उसके बाद जब पंद्रह वर्ष की आयु होती है, फिर उसके बाद जब इक्कीस वर्ष की आयु में आप आते हैं, उसके बाद छत्तीसवां साल जब लगता है, फिर चालीसवां वर्ष में तकलीफ होती है, उसके बाद पैंतालीसवें वर्ष में होती है, और उसके बाद छप्पनवां और उसके बाद तिरसठवां। ये ये वो वर्ष हैं जब मेष लगन राशि के जातकों को इस आयु में जब वो होते हैं, जिनकी जिनके विषय में अभी हमने आपको बताया है, तब उनको शारीरिक कष्ट, मानसिक कष्ट या कुछ और तरीके के कष्ट भी उठाने पड़ जाते हैं। कह सकते हैं कि ये उनके लिए लकी ईयर नहीं होता। अब ये तो हमने बता दिया आपको कि कौन सा ईयर अच्छा रहेगा, कौन सा नहीं रहेगा, कौन सा कष्टकारी रहेगा। अब आते हैं कि भाई आप जो मेष लगन राशि के जातक हैं, इनका स्वभाव कैसा होता है, इनकी सोच कैसी होती है, इस पर आते हैं। तो आप मेष लगन राशि के जो जातक हैं साथियों, बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं, एम्बिशियस होते हैं और अपने कार्यों में काफ़ी आगे रहते हैं और रहने की कोशिश रहती है इनकी कि हम अपने कार्यों को आगे बढ़ चढ़ करके पूरा करें, और काफ़ी उत्साहित रहते हैं ये अपने कार्यों को करते समय। एनर्जी की कमी नहीं होती इन लोगों में, लेकिन थोड़े से अड़ियल स्वभाव के भी होते हैं कि अगर कहीं इनका दिमाग थोड़ा सा खटक गया तो फिर गड़बड़ हो जाती है। साथ ही बहुत स्पष्टवादी भी होते हैं, यानी कि जो कहेंगे आपके मुंह पर बोल देंगे। मेष लगन राशि के जातक आपके पीठ पीछे नहीं बोलेंगे, अच्छा या बुरा जो भी कहना होगा आपके मुंह पर बोलेंगे। वैसे बहुत व्यवहारिक होते हैं, व्यवहार कुशल होते हैं, सबके साथ मिलना जुलना बहुत अच्छे से इनको आता है और इनकी जो है कला में बड़ी रुचि होती है, प्रेमी होते हैं, साहसिक होते हैं, साहस इनके अंदर कूट कूट करके बाहर भरा होता है। और अगर कहीं वाद विवाद हो जाए तो उसमें भी पीछे नहीं हटते हैं ये। थोड़ा झगड़ालू किस्म की भी इनकी नेचर होती है। और जहां तक धर्म की बात है, धर्म में इनकी अटूट आस्था होती है और अपने धर्म को लेकर के ये पूरे कट्टरपंथी होते हैं मेष लगन राशि के जातक। और धैर्य ये इनके डिक्शनरी में नहीं है, पेशेंस वो नहीं है, धैर्य नहीं रख सकते ये लोग, पेशेंस से काम नहीं लेते। थोड़ा सा ऐसे जो मेष लगन राशि के जातक हैं उनको थोड़ा जल से डर लगता है, स्विमिंग आदि करने से थोड़ा सा पीछे हटते हैं, ये पीछे रहते हैं, उसमें इनकी दिलचस्पी नहीं रहती ज़्यादा। इनको घूमना फिरना बहुत पसंद है, भ्रमण करना, इनको खूब घुमाइए आप, बहुत अच्छा लगेगा इनको, बहुत एंजॉय करते हैं ये। और इन्हें अपने प्रारंभिक जीवन में संघर्ष बहुत करना पड़ता है। और ये मेष लगन राशि के जातकों की एक और विशेषता होती है कि ये कोई भी कार्य को करने से पहले उसकी बहुत अच्छे ढंग से पहले प्लानिंग करते हैं और प्लानिंग करने में भी ये बड़े परफेक्ट होते हैं, बहुत निपुण होते हैं। और जो भी कार्य फिर ये करते हैं ये प्लानिंग के अकॉर्डिंग करते हैं और बहुत तीव्र गति से करते हैं, क्योंकि एनर्जी की इनके पास कमी नहीं होती है। और एडमिनिस्ट्रेशन में भी ये बड़े सक्षम होते हैं, बहुत कैपेबल होते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन करना कोई इनसे सीखे। इनकी जो दीर्घकालीन कार्यों में लॉन्ग टर्म लंबी अवधि के जो कार्य होते हैं उनको करने में इनकी कोई विशेष रुचि नहीं रहती है। कहने का भाव यह है कि ये वो कार्य करने में रुचि नहीं रखते जो कार्य लंबे समय तक चलते हों, क्योंकि धैर्य नहीं है इनके अंदर, पेशेंस नहीं है। इतना लंबे समय तक कौन इंतजार करेगा, कौन धैर्य रखेगा। ये उन्हीं कार्यों में अपनी रुचि रखते हैं जिनको ये थोड़े समय में ही पूरा कर सकें और रिजल्ट उसका सामने इनके आ सके। इसके अतिरिक्त वैसे तो संकट का सामना करने में भी ये बहुत कैपेबल होते हैं, चुनौतियों का सामना करने से भागते नहीं है, डरते नहीं है, घबराते नहीं है, उसका मुकाबला डट करके करते हैं ये। लेकिन अगर कष्ट या कठिनाइयां लंबे समय के लिए आ जाएं इनके जीवन में, तो उनसे लड़ने में फिर ये परेशान हो जाते हैं। और ये अपने जीवन में जो भी निर्णय लेते हैं, जो भी डिसीजंस ये लेते हैं, उनमें ये स्पष्ट तौर पे पता लगता है इनके डिसीजंस को देख करके कि इन लोग, इन मेष लगन राशि के जो जातक हैं कि इनके डिसीजन से ही पता लगता है कि बहुत ही दूरदर्शिता की झलक उसमें दिखती है। वैसे ये बड़े आइडियल होते हैं, बड़े आदर्शवादी भी होते हैं और इनके साथ साथ उचित और अनुचित के जो मापदंड का भी ये स्वयं निर्माता होते हैं। क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या सही है, क्या गलत है, ये भी ये बहुत अच्छी तरीके से इसको परिभाषित करना जानते हैं और समझते भी हैं, इस बात की बहुत अच्छी समझ रखते हैं। और साथियों, जो कार्य छोटे स्तर के होते हैं, थोड़ा स्मॉल स्केल के कार्य जो भी होते हैं, उनमें ये विशेष रुचि रुचि नहीं लेते हैं, इंटरेस्ट इनका नहीं होता है छोटे कार्यों में। जो बड़े कार्य या कोई बड़ा प्रोजेक्ट अगर है वो आप इनको दीजिए, देखिए कितना उसको खुशी खुशी एक्सेप्ट करते हैं ये, और उनको पूरा करने में भी पूरी हिम्मत और पूरी अपना समय लगा देते हैं, पूरी हिम्मत लगा देते हैं, पूरी जान झोंक देते हैं। इनका जो उत्तम स्वभाव और आकर्षण होता है वो विपरीत लिंग के व्यक्ति जो हैं इनके व्यक्तित्व के प्रति बहुत अधिक आकर्षित होते हैं और अपने जीवन के ये स्वयं निर्माता भी होते हैं। किसी का ज़्यादा जीवन में इंटरफेरेंस इनको पसंद नहीं होता मेष लगन राशि के जातकों को, और ये अपने जीवन के फैसले खुद लेते हैं और आगे अपने आप को कहाँ और कैसे एस्टेब्लिश करना है ये इसके भी डिसीजंस ये अपने दम पर ही लेते हैं, स्वयं के फैसले होते हैं कि बिना किसी की मदद के ये आगे बढ़ना पसंद करते हैं अपने दम पर। और जहां तक लव अफेयर्स या लव लाइफ का प्रश्न आता है इनके जीवन में, उसमें इनको सक्सेस होते नहीं देखा गया है आमतौर पे। इन्हें अपने घर परिवार से काफ़ी लगाव होता है, बहुत इफेक्शन होता है इन्हें अपने परिजनों से, और सदैव अपने परिजनों के बीच ही ये रहना पसंद करते हैं, क्योंकि इफेक्शन बहुत होता है इनका अपने परिजनों के साथ। और ये जो मेष लगन राशि के जातक होते हैं प्रिय साथियों, ये अपने आप को भी और जहां ये रहते हैं, जहां ये कार्य करते हैं, उस सभी एरियाज को ये बहुत ही साफ सुथरा रखने में इनका रुचि रहती है। और जब तक वो एरिया पूरी तरह से इनके अनुकूल नहीं होगा, ये वहां कार्य नहीं कर सकते। साफ सफाई बहुत पसंद करते हैं मेष लगन राशि के जातक।
और मेष लगन राशि के जातक अपने जीवन में, अपने करियर में काफी ऊंचाइयों तक ये जाते हैं। और मेष लगन राशि के जो जातक हैं ये कुछ साहसी, जैसा हमने कहा अभी चर्चा के दौरान कि साहसिक कार्य करना इनको बहुत अच्छा लगता है, तो ये आर्मी या air force, navy, BSF, CISF, इस तरीके की संस्थाओं में इनको ज़्यादा देखा जाता है। अब हम अंत में आपको बताएंगे कि इनके जीवन में कौन से रोग होने की संभावना अधिक रहती है। तो इनके जीवन में जो संभावना अधिक रहती है रोग होने की, वो या तो माइग्रेन, हेडक, सर्वाइकल, या फिर जैसे कि बुखार होता है आमतौर पे और वो बुखार बिगड़ जाए, पुराना बुखार हो जाए। इनके चेहरे पर आपको कील मुहासे या इस प्रकार की चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। इन्फेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है इनको, तो इस प्रकार की रोग इनके जीवन में अधिक देखे जाते हैं। तो मेरे प्रिय साथियों, आज जो हमने आपके साथ चर्चा की है, जो आप मेष लगन राशि के जातक हैं उनके विषय में, उनके स्वभाव के विषय में, उनके लकी ईयर कौन सा होता है, उनके लिए अनलकी ईयर कौन सा होता है, उनका स्वभाव कैसा होता है, जीवन में ये क्या कुछ हासिल करते हैं, कौन से रोग होने की संभावना इनको बनी रहती है, इस बारे में चर्चा हमने आपके साथ की है। और जो आप मेष लगन राशि के जातक हैं या हम जिन और बाकी राशियों की जब बात करेंगे, आप सभी को ये समझने में बहुत आसानी रहेगी इस चर्चा को जो हम कर रहे हैं हर लगन राशि के विषय में, और ये डिसीजन लेने में भी बहुत आसानी रहेगी कि आपको कौन से लगन राशि के जातक अधिक सूट करेंगे, जिनके साथ आप संबंध बना सकें। इसमें आपको बड़ी हेल्प मिलेगी। तो मेरे प्रिय साथियों, ये जैसा मैंने कहा कि ये मेष लगन राशि के जातकों को लेकर के था कि किस प्रकार का स्वभाव होता है, कैसे होते हैं मेष लगन राशि के जातक, अपने आप को कैसे जाने या दूसरे कैसे जाने कि मेष लगन राशि के जातक कैसे होते हैं। तो ऐसे होते हैं जैसी अभी हमने चर्चा के दौरान बात की है। आपको ये चर्चा पसंद आई तो आप इसको लाइक जरूर करें प्रिय साथियों, और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इसको शेयर करें। और यदि आप चाहते हैं आने वाले समय में भी हमारे जो वीडियोस बनेंगे उन सबकी नोटिफिकेशन सर्वे सारे वीडियोस समय रहते आप तक पहुंच सकें, तो फिर आप बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।